हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करेंगे AAO के पेपर की आंसर की के बारे में। हम इसमें एग्रीकल्चर जो सीरीज़ है उसके आंसर्स के बारे में डिस्कस करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी वन से है, ईस्टर्न विंड्स मीन्स, यानी कि पूर्वाई हवा से क्या तात्पर्य है? तो इसका आंसर होगा कि हवा जो कि पूर्व से पश्चिम की ओर चल रही है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट। नेक्स्ट है, मैक्रोनी वीट जो है उसका साइंटिफिक नेम क्या होता है? तो इसका होता है Triticum durum, option number third. Next question है कि मृदा अपरदन के निम्न प्रकारों को प्रथम से अग्रिम चरणों में क्रमबद्ध करें, यानी कि सबसे पहले कौन सी स्टेज आती है सोइल इरोजन में और सबसे लास्ट में कौन सी आती है। तो सबसे पहले स्प्लैश इरोजन होता है, फिर शीट इरोजन, फिर रिल इरोजन और then last में गली इरोजन। तो इसके आंसर्स हो जाएंगे D B C A, option number second. Next आता है, एक हेक्टेयर सेंटीमीटर पानी में कितना वाटर होता है? तो ये होता है टेन की पावर फाइव लीटर, या फिर ऑप्शन नंबर फोर्थ जो है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आता है कि गन्ने की फसल की कुल जल मांग कितनी है। हम पढ़ते हैं कि शुगरकेन की क्रॉप की जो वाटर रिक्वायरमेंट होती है वो दो हज़ार से तीन सौ, तीन हज़ार एम एम होती है, तो इसे हम बोल सकते हैं दो सौ से तीन सौ हेक्टेयर सेंटीमीटर। तो आंसर नंबर सेकंड जो है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a day receiving more than blank M M rainfall is called as crop rainy day. ध्यान रखना इसमें रेनी डे नहीं पूछा है, अगर रेनी डे पूछा जाएगा तो इसका आंसर 2.5 एम एम होएगा कि जब किसी भी दिन 2.5 एम एम से ज़्यादा की बारिश होती है तो हम उसे रेनी डे बोलते हैं। लेकिन इसने पूछा है कि क्रॉप रेनी डे क्या होता है, तो इसका आंसर जाएगा 5 एम एम से ज़्यादा की जब रेनफॉल होती है तो उसे हम बोलते हैं क्रॉप रेनी डे, यानी कि इसका जो आंसर है वो हो जाएगा सेकेंड। नेक्स्ट है, सेमी एरिड रीजन्स में P upon P E T ratio stand करता है, तो सेमी एरिड रीजन में P upon P E T ratio जो है वो होता है zero point two zero to zero point five zero. Next question है, दो हेक्टेयर क्षेत्र के लिए शाकनाशी की व्यापारिक मात्रा की गणना निम्न सूचना के आधार पर कीजिए, यानी कि इसमें जो कमर्शियल डोज ऑफ हर्बिसाइड है उसे कैलकुलेट करना है, तो इसके लिए हम फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं dose of herbicide active ingredient to be applied upon active ingredient present in herbicide formulation. तो इस फॉर्मूले के आधार पे जब हम कैलकुलेशन करते हैं तो इसका आंसर आएगा थर्ड, यानी कि फोर्टी ग्राम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न फसलों को कम से अधिक प्रोटीन की मात्रा के आधार पर क्रमबद्ध करें, यानी कि सबसे पह-, पहले जो आएगा वो कम प्रोटीन वाला आएगा और उसके बाद बढ़ते बढ़ते सबसे ज़्यादा प्रोटीन। तो सबसे ज़्यादा प्रोटीन होती है सोयाबीन में और सबसे कम प्रोटीन इन ऑप्शंस के आधार पे होती है चावल में, यानी कि सबसे पहले आएगा सी और सबसे लास्ट में आएगा डी। तो ऑप्शंस के अकॉर्डिंग इसका आंसर जाएगा आंसर नंबर फोर्थ।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संकर धान की खेती हेतु इष्टतम बीज दर कितनी होती है? तो हाइब्रिड राइस के लिए जो सीड रेट होती है वो होती है fifteen to twenty kilogram per hectare. तो इसका आंसर जाएगा option number one, fifteen kilogram per hectare. Next question है, आलू आलू में हरापन रोकने के लिए कौन सी क्रिया अपनाई जाती है? तो सन की रेडिएशंस के कारण जब आलू जो है वो ऊपरी सतह पे दिखने लग जाते हैं तो उसकी वजह से आलू में ग्रीनिंग हो जाती है और ये एक टॉक्सिक मटेरियल को आ, शो करती है। इसको रोकने के लिए हम या फिर ग्रीनिंग रोकने के लिए पोटैटो में हम अर्थिंग अप की प्रोसेस करते हैं, यानी कि आलूओं के ऊपर मिट्टी चढ़ा देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चुकंदर यानी कि शुगर बीट जो है वो कौन सी फैमिली से बिलोंग करता है? तो ये चिनोपोडियसी फैमिली से बिलोंग करता है, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीज का वास्तविक मान क्या होगा यदि शुद्धता 80 प्रतिशत और अंकुरण सत्तर प्रतिशत है? तो हम जब किसी भी सीड की रियल वैल्यू को कैलकुलेट करते हैं तो उसका फॉर्मूला होता है purity percentage into germination percentage upon hundred, तो यानी कि 80 इंटू सेवेंटी अपॉन हंड्रेड, तो इसका आंसर हो जाएगा फोर्थ फिफ्टी सिक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एग्री सिल्वीकल्चर किसे संदर्भित करता है? एग्री सिल्वीकल्चर, एग्री का मतलब हो गया क्रॉप्स और सिल्वीकल्चर मतलब फॉरेस्ट ट्रीज की बात होगी, तो इसका आंसर हो जाएगा fourth, crop plus trees. Next question है, कौन सी फसल तेल और रेशा दोनों के उत्पादन के लिए उपयोगी है? यानी कि ऐसी कौन सी क्रॉप है जिससे ऑयल भी निकलता है और उससे फाइबर को भी एक्सट्रैक्ट किया जा सकता है? तो इसका आंसर हो जाएगा अलसी। अलसी जो है वो एक ऑयल सीड के साथ साथ एक फाइबर क्रॉप भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक्टिव फैक्टर कौन सा है सॉइल फॉर्मेशन में? तो सॉइल फॉर्मेशन के लिए दो ही एक्टिव फैक्टर होते हैं, एक तो ऑर्गेनिज्म और एक क्लाइमेट। तो यानी कि इसके लिए आंसर हो जाएगा फर्स्ट, जलवायु एवं जैवमंडल। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डायग्नोस्टिक सब सरफेस होरिजोन को क्या बोला जाता है? जब सरफेस होरिजोन की बात की जाती है तो उसे बोलते हैं एपिपेडोन, और सब सरफेस होरिजोन की बात की जाएगी तो उसे बोलेंगे एंडोपेडोन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number third, endopedon. Next question है, शुष्क क्षेत्र की लवण प्रभावित मृदाओं को किस मृदागण में वर्गीकृत किया जाता है? तो जब एरिड जोन की बात आ गई तो हम वहां पे आंसर करेंगे एरिडोसोल, और सबसे ज़्यादा एरिडोसोल राजस्थान का जो सॉइल ऑर्डर है वो कौन सा है? एरिडोसोल। नेक्स्ट आता है कि मृदा में कार्बनिक पदार्थ किस तत्व के स्थिरीकरण को कम करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा फॉस्फोरस। अगर हम सॉइल ऑर्गेनिक मैटर को डालते हैं तो जो फॉस्फोरस का फिक्सेशन है वो कम हो जाता है। नेक्स्ट आता है कि पौधे में तांबे की कमी से कौन सी बीमारी होती है? तो कॉपर की वजह से सिट्रस में मेनली डाई बैक डिजीज देखी जाती है, या मेनली कॉपर की कमी से डाई बैक होती है, पर ये कॉमनली जो है वो सिट्रस क्रॉप में देखी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मृदा में सूक्ष्म पोषक तत्वों का डीटीपीए निष्कर्षण परीक्षण किसके द्वारा दिया गया? तो इन, इसका आंसर होगा option number second, Lindsay and Norwell 1978।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी गैर खाद्य खली है, यानी कि कौन सी नॉन एडिबल ऑयल केक है जिसे पशुओं को हम जनरली अवॉइड करते हैं खिलाने से या फिर पशु उसको नहीं खाते हैं, तो वो है कैस्टर केक, यानी कि ऑप्शन नंबर फोर्थ जो है वो इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट आते हैं, कौन सा स्वपोषित सूक्ष्म जीवाणु अकार्बनिक पदार्थों के ऑक्सीकरण से ऊर्जा प्राप्त करता है? तो इसका आंसर होगा कीमो ऑटोट्रॉप्स। कीमो ऑटोट्रॉप्स जो होते हैं वो इनऑर्गेनिक कंपाउंड के ऑक्सीडेशन से एनर्जी गेन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिप्सम का उपयोग किस प्रकार की मृदाओं के सुधार हेतु किया जाता है? तो जिप्सम का जो यूज है वो हम क्षारीय मृदाओं या कि सोडिक सोइल, जिसे एल्कलाइन सोइल के नाम से भी जानते हैं, उनको रिक्लेमेशन करने के लिए यूज़ करते हैं, जबकि सेलाइन सोइल के लिए हम जो वाटर होता है उसके थ्रू लिचिंग करवाते हैं इसके रिक्लेमेशन के लिए, और जो अम्लीय सोइल्स होती हैं, जो एसिडिक सोइल होती हैं, उसके लिए हम जो लाइम है उसको यूज़ करते हैं उनके रिक्लेमेशन के लिए। तो इसका आंसर हो जाएगा सेकंड, ऑप्शन नंबर सेकंड, क्षारीय मृदाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस मृदा की कुल रंध्राकाश सबसे अधिक होता है? तो सबसे ज़्यादा जो पोरोसिटी होती है वो कौन सी सोइल में होती है? क्ले सोइल में सबसे ज़्यादा पोर स्पेसेस होते हैं और सबसे कम जो पोर स्पेसेस होते हैं वो सैंडी सोइल में होते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा क्ले लोम सोइल, यानी कि option number three. Next question है कि मृदा में नमी ज्ञात करने के लिए काम में लिया जाने वाला टेंशियोमीटर मृदा की किस स्तर तक मृदा नमी तनाव पर कार्य करेगा? यानी कि टेंशियोमीटर जो है वो सोइल में कितना मॉइस्चर टेंशन होगा तब तक वो वर्क करता है। तो इसका आंसर हो जाएगा zero point eight five atmospheric tension पर ये वर्क करता है। नेक्स्ट है, छोटे एवं मध्यम आकार के खेत में भूमि ग्रेडिंग के लिए पशु शक्ति के उपयोग से सबसे कुशल यंत्र कौन सा है? अब इसमें दिया गया है एनिमल पावर, यानी कि कोई ऐसा इम्प्लीमेंट होगा जिसे कि हम एनिमल से, एनिमल्स के थ्रू उसको फील्ड में चलाएंगे। तो उसके लिए सबसे जो बेस्ट होता है एनिमल्स के लिए वो होता है वुडन से बना हुआ कोई भी इम्प्लीमेंट। तो वुडन, इसमें आंसर होगा वुडन फ्लैट, यानी कि ऑप्शन नंबर फोर्थ जो है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक सिंचाई चैनल या कुएं के आउटलेट स्रोत पर अपेक्षाकृत उच्च प्रवाह को मापने के लिए निम्न उपकरणों में से कौन सा सबसे श्रेष्ठतम है? तो इसमें इसको एक बार हम क्विक करते हैं इस ऑप्शन को। इसमें या तो आंसर होगा रेक्टेंगुलर वियर या फिर होगा कट थ्रोट वॉल्यूम, क्योंकि जो, जो भी वेल है उसके लिए हम ओपन सरफेस के ऊपर डिस्चार्ज फ्लो को कैलकुलेट कर रहे हैं, तो उसके लिए इन दोनों में से कोई, पर ज़्यादा जो सूटेबल आंसर रहेगा वो रेक्टेंगुलर वियर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानी के दबाव के निरपेक्ष किस प्रकार का पंप पानी की समान मात्रा का निर्वहन करता है? तो इसका आंसर जो होगा वो होगा रेसिप्रोकेटिंग पंप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गेहूंपन में बौनेपन के जीन का स्रोत क्या है? तो ये सबको पता है कि गेहूं में बौनेपन का जो जीन स्रोत है वो नोरिन टेन है, जबकि राइस में ये जो है ये है डीजी वू जीन।
तो इसका आंसर हो जाएगा option number first. Next question है, निम्न में से कौन सा रोग बाजरा बीज उत्पादन में आपत्तिजनक रोग के रूप में माना जाता है? यानी कि अगर हमें सीड का प्रोडक्शन करना है, सीड पर्पज के लिए बाजरे का प्रोपोगेशन करना है, तो इसके लिए अर्गट डिजीज जो है वो नहीं होनी चाहिए, क्योंकि ये सीड को डैमेज कर देती है और बहुत ज़्यादा उसको कॉन्टेमिनेट करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्परिवर्तन जो कि जंगली प्रकार यानी कि सामान्य फिनोटाइप को उत्परिवर्तित रूप यानी कि दुर्लभ फिनोटाइप में चेंज कर देती है, तो इस टाइप के म्यूटेशंस को हम अग्रिम उत्परिवर्तन कहते हैं, यानी कि फॉरवर्ड म्यूटेशन इनको कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वंशानुगति के दौरान जीनों को एक साथ रहने की प्रवृत्ति क्या कहलाती है? अगर वेरिएशंस आते हैं तो उसे हम बोलते हैं क्रॉसिंग ओवर के कारण वेरिएशंस आए हैं, लेकिन जब अगर जो जीन्स हैं वो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में एज it is चले जाएंगे तो उसे हम नाम देते हैं अनुवांशिक सहलग्नता, यानी कि जेनेटिक लिंकेज जो है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी विधियों का उपयोग वियोजित पीढ़ियों के प्रबंधन हेतु नहीं किया जाता है? सेग्रीगेटिंग जनरेशन्स को हैंडल करने के लिए हम कौन से क्रॉस को यूज नहीं करते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मास सिलेक्शन। मास सिलेक्शन को हम सेग्रीगेटिंग जनरेशन्स को हैंडल करने के लिए रूप में यूज नहीं करते हैं। और सेग्रीगेटिंग जनरेशन्स क्या होती हैं? एफ वन को छोड़ के F two, F three, F four जो जनरेशन्स होती हैं उनको सेग्रीगेशन जनरेशन्स के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रो आउट टेस्ट यानी कि जिसे जीओटी के नाम से जानते हैं, उसका यूज किसके लिए किया जाता है? तो उसका यूज जो है वो जेनेटिक प्योरिटी को जांचने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस जीन पूल की जैविक प्रजातियों में संकरण आसान है? यानी कि सबसे ज़्यादा कौन से जीन पूल में जो फर्टिलाइजेशन करवाना या हाइब्रिडाइजेशन करवाना कौन से टाइप के जीन पूल में सबसे ईजी है? तो इसका आंसर होगा प्राइमरी जीन पूल जो होता है उसमें सबसे ईजी रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा दलहनी फसलों में मेन ब्रीडिंग ऑब्जेक्टिव होता है? तो ब्रीडिंग ऑब्जेक्टिव एक तो उसकी फलियां जो है वो ज़्यादा जल्दी टूटे नहीं और फ्लावरिंग का सिंक्रोनाइजेशन एक समान टाइम पर फूल आए। तो सेकंड और थर्ड जो है ये दोनों ही इसमें करेक्ट हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा फोर्थ, टू और थ्री दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा चयन व्यक्त भिन्नता के माध्यम के करीब से इष्टतम लक्षण का आ, समर्थन करता है? इस क्वेश्चन को एक बार हम क्विट करेंगे, पर हिसाब से एक बार के लिए देखा जाए तो इसका आंसर हो सकता है रेस्पॉन्स टू सिलेक्शन, पर एक बार इसके लिए क्विट करेंगे, इसका आंसर जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एफ वन संतति की अपने बेहतर जनक से श्रेष्ठता, यानी कि दोनों पेरेंट में से जो भी श्रेष्ठ है उससे भी ज़्यादा श्रेष्ठ अगर एफ वन प्रोजेनी है तो उसे हम क्या बोलते हैं? तो उसे हम टर्म देते हैं हेट्रोबेल्टोसिस। इसका ऑप्शन हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड। नेक्स्ट है, G N G two one seven one किसकी वेराइटी है? तो ये चिकपी यानी कि चने की वेराइटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा फल पकने के लिए, तो एक फल पकने के लिए एक गैसियस हार्मोन रेस्पॉन्सिबल होता है जिसे हम क्या बोलते हैं? इथाइलिन। तो इसका आंसर जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनको सुमेलित करना है। तो इंडोल ब्यूटायरिक एसिड आईबीए क्या करता है? रूट के फॉर्मेशन के लिए या रूट इनिशिएशन के लिए हेल्प करता है, यानी कि ऑप्शन नंबर यानी कि जो फर्स्ट है वो मिलेगा थर्ड से। नेक्स्ट आता है जिब्रेलिक एसिड। जिब्रेलिक एसिड क्या करता है? डोरमेंसी को ब्रेक करता है। उसके बाद जियाटीन, जियाटीन क्या करता है? सेल डिवीजन को प्रमोट करता है। और उसके बाद एब्सिसिक एसिड जो है वो स्ट्रेस हार्मोन के नाम से जाना जाता है, यानी कि इन ऑप्शंस के अकॉर्डिंग इसका आंसर होगा फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि डीपीडी का क्या फॉर्मूला है? तो इसका आंसर होगा ओपी माइनस टीपी जो है वो डीपीडी का सही फॉर्मूला होता है, ऑप्शन नंबर थर्ड। नेक्स्ट है, भारत में निर्मित नैनो यूरिया कणों की भौतिक आकार सीमा क्या है? अभी अभी जो नैनो यूरिया बनाई गई है जो लिक्विड फॉर्म में आती है उसके नैनो पार्टिकल्स की साइज पूछी गई है, तो इसकी साइज होती है twenty to fifty M nanometre. Next question है, नैनो टेक्नोलॉजी शब्द सबसे पहले किसने दिया? तो नैनो टेक्नोलॉजी शब्द जो है वो सबसे पहले नोरियो तानीगुची ने दिया था। Answer number option number second जो है वो इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट है, प्रेक्षणों के योग को प्रेक्षणों की कुल संख्या से भाग देने पर प्राप्त मान क्या कहलाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा माध्य, जो मीन जो है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोरिलेशन कोफिशिएंट जो है वो एक इकाई मुक्त माप है जिसकी रेंज जो है वो माइनस वन से प्लस वन मानी जाती है, यानी कि इसका आंसर जो है वो सेकंड आंसर इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रैंडमाइज ब्लॉक डिजाइन में रेप्लिकेशंस को किस टाइप से कैलकुलेट किया जाता है? तो इसको आर माइनस वन और टी माइनस वन के थ्रू कैलकुलेट किया जाएगा, यानी कि इसका राइट आंसर हो जाएगा सेकंड ऑप्शन। निम्नलिखित में से कौन सी बहुत गहरी जड़ वाली सब्जी है? तो इसका आंसर हो जाएगा ओनियन। लेकिन जब यहाँ पर पंपकिन की बात की गई है तो यहाँ पे ऑनियन इसका राइट आंसर ना होके इसका राइट आंसर माना जाएगा पंपकिन। वैसे ऑनियन भी एक डीप रूटेड क्रॉप होती है, पर उससे ज़्यादा भी सूटेबल आंसर जो है वो पंपकिन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुख्यतः किस बीज सैया को सर्दियों में तैयार किया जाता है? तो इसके लिए आंसर होगा थर्ड, संकन नर्सरी बेड, क्योंकि सर्दियों के लिए जो हम सीड बेड यूज करते हैं वो अंदर डूबी हुई संकन क्यारी को इस्तेमाल करते हैं ताकि बहुत ज़्यादा अगर फ्रॉस्ट पड़े या बहुत ज़्यादा ठंड पड़े तो क्रॉप्स को उससे नुकसान नहीं हो। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, प्राइड ऑफ इंडिया किसकी वैरायटी है? तो प्राइड ऑफ इंडिया कैबेज की वैरायटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लीफ कर्ल रोग का कारक कौन है? लीफ कर्ल डिजीजेज मेनली किससे होती हैं? वायरसेस के कारण। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड। नेक्स्ट है, शीघ्र उत्पादित होने वाली सब्जी कौन सी है? तो वैसे तो सारी ही एनुअल क्रॉप मानी जाती हैं अगर हम वेजिटेबल के पर्पज से देखें, पर वैसे ही ऑप्शन में दी गई चारों ही अगर सीड फॉर्मेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखी जाए तो दोनों सारी ही बाइनियल क्रॉप्स हैं, पर सबसे ज़्यादा जल्दी प्रिपेयर कौन सी हो जाती है अगर आप उसको फील्ड में उगाते हैं, सबसे ज़्यादा जल्दी मार्केट में कौन आती है? तो इसका आंसर हो जाएगा रेडिश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बगीचा लगाने की सबसे ज़्यादा आसान और प्रचलित विधि कौन सी है? तो सबसे जो बेस्ट मेथड होता है इसका और जो पॉपुलर मेथड है उसको हम बोलते हैं स्क्वायर मेथड।
तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा square method, option number first. Next question है, धनिया के सूखे बीजों में असेंशियल ऑयल का परसेंटेज कितना होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा 0.1 से 1.0 percent. Next question is gladiolation, gladiolus जो है वो किसके द्वारा प्रोपोगेट किया जाता है? तो ये कॉम्प्स के द्वारा प्रोपोगेट किया जाता है। ऑप्शन नंबर सेकंड जो है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोन में फेरी रिंग समस्या किसके कारण होती है? तो ये होती है सोइल बॉन्ड जो फंगस होती है, इसके कारण ये डिजीज होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, riciness in cauliflower is due to. Cauliflower में रिसीनेस किसके कारण होती है? तो जनरली इसका आंसर होता है कि फ्लक्चुएशन जो होते हैं टेम्परेचर के कारण, उसके कारण रिसीनेस होती है कॉलीफ्लावर में। अब लो टेम्परेचर की देखा जाए तो लो टेम्परेचर के कारण कॉलीफ्लावर जो है उसमें क्या होती है, बोल्टिंग हो जाती है। और रिसीनेस जो है वो मेनली हाई टेम्परेचर के कारण देखा जाता है। तो इसका आंसर जो है वो सेकेंड ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूसा मधुरस किसकी वेराइटी है? तो पूसा मधुरस जो है वो खरबूजे की, मस्क मेलन की वेराइटी है। लिटिल लीफ ब्रिंजल में कौन ट्रांसमिट करता है? तो लीफ ओपर जो है वो उसके द्वारा ये little leaf of brinjal transmit किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूसा ऑल ग्रीन किसकी वेराइटी है? तो ये पालक की वेराइटी है। नेक्स्ट है, मिर्च का तीखापन किस कारण से होता है? तो कैप्सिसिन जो है उसके कारण मिर्च में तीखापन पाया जाता है, ऑप्शन नंबर सेकंड। पैकेजिंग में इथाइलिन के अवशोषण का उपयुक्त उदाहरण है। जब हम पैकेजिंग करते हैं तो इथाइलिन का, इथाइलिन के एब्जॉर्बर के रूप में हम किसको यूज करते हैं? तो पोटेशियम परमैंगनेट को यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्या किसकी किस्म है? तो ये वेल नोन है कि सूर्या जो है वो पपीते की किस्म है। नेक्स्ट है कि सीए भंडारण किस पद्धति पर आधारित होता है? सीए जो स्टोरेज है तो उसमें हम ऑक्सीजन को कम कर देते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को ज़्यादा कर देते हैं ताकि जो भी प्रोडक्ट है वो जल्दी से ख़राब नहीं हो, क्योंकि ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जो ऑक्सीडेशन होता है प्रोडक्ट का वो हो जाता है। तो इसके लिए हम ऑक्सीजन को कम कर देते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड जो है उसको बढ़ा देते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा सेकेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तैयार जैम में अपघटित शर्करा की मात्रा कितने परसेंट से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए? तो ये चालीस परसेंट से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। Next question, after processing the can should be cooled rapidly to about, तो ये 39 डिग्री सेंटीग्रेड पे इनको रैपिडली ठंडा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उच्च दबाव ड्रिप सिंचाई किस दबाव पर कार्य करता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा तीस पी एस आई या फिर इससे भी ज़्यादा। कौन सा डे न्यूट्रल प्लांट है? तो मिर्च और टमाटर जो होते हैं वो डे न्यूट्रल प्लांट है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा सेकंड मिर्च। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूट गोल किस फसल का कीट है? तो इसका आंसर हो जाएगा आंवले। आंवले का जो कीट है उसका नाम होता है शूट गोल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेपोनिन किस फसल का सक्रिय घटक है? तो ये सफेद मूसली का सक्रिय घटक है। नेक्स्ट है कि कौन सी अदरक की किस्म नहीं है? तो जो ऑप्शन नंबर फोर्थ है कृष्णा, ये अदरक की किस्म नहीं है। बाकी वृंदा, सुप्रभा, सुरुचि ये सारी अदरक की वेराइटीज़ हैं। नेक्स्ट है, पौधे के भाग को चयनात्मक और पूर्ण रूप से हटाना क्या कहलाता है? सेलेक्टिवली अगर अपन किसी पार्ट को रिमूव कर रहे हैं तो उसे हम बोलते हैं थिनिंग। तो इसका आंसर हो जाएगा फर्स्ट। श्री गणेश निम्न में से किसका संकर है? तो श्री गणेश जो है वो ग्लेडियोलस का हाइब्रिड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रिसेथेन क्राइसेंथेमम चार्म जो है वो किसकी किस्म है? तो ये टेजेटस पैचुला की किस्म है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, 2017-18 के अनुसार कुल उद्यानिकी फसलों का उत्पादन कितना है? इसका आंसर हो जाएगा लगभग 311 मिलियन टन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वन संरक्षण अधिनियम कब स्वीकृत हुआ? तो ये 1980 में फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट जो है वो पास हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, वानिकी की वो शाखा जिसमें विभिन्न आयामों को ज्ञात किया जाता है। जब हम डायमेंशंस की बात करते हैं तो फॉरेस्ट मेंसुरेशन की बात करते हैं कि जब लेंथ वगैरह वॉल्यूम वगैरह को चेक करना होता है तो हम फॉरेस्ट मेंसुरेशन की बात करते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फोर्थ। निम्न में से कौन सा कथन गलत है? तो इसमें जो है वो होगा वर्ष 2019-20 के आंकड़ों के अनुसार महाराष्ट्र और राजस्थान क्रमशः दलहन और तिलहन देश के सबसे बड़े उत्पादक राज्य थे। ये वाला ऑप्शन जो है ये इसमें इनकरेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा राष्ट्रीय कृषि बाजार की कार्यान्वयी एजेंसी है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number fourth. Next question है, प्रीमियम के रूप में सभी खरीफ फसलों के लिए कितनी बीमा राशि का भुगतान किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा टू परसेंट। नेक्स्ट, कृषि व्यवसाय में प्रस्तावित परिवर्तन के लिए लाभ में अपेक्षित परिवर्तन की गणना के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा partial budgeting, option number third. Next question है, लघु और मध्यम अवधि के ऋण आपूर्ति के संदर्भ में कोऑपरेटिव बैंक की राजस्थान राज्य में क्या संरचना है? तो कोऑपरेटिव बैंक जो है वो थ्री टायर स्ट्रक्चर के रूप में वर्क करते हैं राजस्थान में। तो इसका आंसर करेक्ट आंसर हो जाएगा answer number first. Next question है, कृषि विपणन सलाहकार भारत सरकार द्वारा प्रदत्त मानकों के आधार पर ग्रेडेड कृषि उत्पादों पर लेबल लगाता है। तो जो एग्रीकल्चर से रिलेटेड लेबल जो होते हैं वो एगमार्क, और एगमार्क लेबोरेटरी कहाँ स्थापित है? नागपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुभव आधारित अधिगम ग्रामीण कृषि कार्य अनुभव उत्पादन इकाइयों में औद्योगिक प्रशिक्षण एवं परियोजना कार्य किस कार्यक्रम के अवयव हैं? तो ये स्टूडेंट रेडी प्रोग्राम के अंदर कंसिडर किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असिंगमर ने प्रसार के दर्शन के संदर्भ में कौन सा कथन गलत, कौन सा कथन उसने नहीं कहा है? तो इसका आंसर हो जाएगा आंसर नंबर फर्स्ट, ये एक प्रोफेशनल प्रोसेस है, ये उसने नहीं बताया। बाकी जो तीनों, ये संस्कृति के अनुसार कार्य करना प्रसार है, स्वयं की सहायता करने के लिए प्रमोट करता है, और ये टू वे चैनल है। ये तीनों ऑप्शंस जो है वो करेक्ट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्राम पंचायत की ग्राम सभा के सदस्य कौन होते हैं? तो वो पर्सन्स जो कि इलेक्टोरल रोल्स के अंदर रजिस्टर्ड किए होते हैं, जिनका वोटर कार्ड बन चुका होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा फोर्थ। नेक्स्ट है, कौन सा कार्यक्रम स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना में विलय किया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा ट्राइसेम। ट्राइसेम जो है उसको स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना के अंतर्गत मर्ज कर दिया गया था। निम्न में से प्रसार शिक्षा अध्यापन अध्ययन का सही क्रम क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड। सबसे पहले अटेंशन, फिर इंटरेस्ट क्लियर करना, उसके बाद desire, conviction, action and satisfaction. Next question है, किस मॉडल में सबसे पहले ऑडियंस के रेस्पॉन्स या फीडबैक को कंसिडर किया गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा लिगन्स मॉडल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्रिजवाल गाय का क्रॉस क्या है? तो ये वेल नोन सिंपल क्वेश्चन है, हर बार पूछा जाता है। एच एफ और साहिवाल के क्रॉस से ये बनी है। नेक्स्ट है, मारवाड़ी किसकी नस्ल है? तो मारवाड़ी जो है ये ऊंट, बकरी, घोड़ा सबकी नस्ल है। इसके अलावा ये मारवाड़ी जो है वो भेड़ की भी नस्ल है, तो इसमें ऑल ऑफ the above जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अविशान भेड़ कितनी नस्लों का क्रॉस है? तो अविशान भेड़ जो है वो तीन नस्लों का क्रॉस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीसवीं पशु गणना के अनुसार राजस्थान में बकरियों की संख्या कितनी है? तो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा option number first, twenty point eight four million. Next question है, गायों में सामान्यतः प्लेसेंटा बाहर निकल जाती है, तो इसका राइट आंसर होगा प्रसव के चार से आठ घंटे के भीतर जो गायों में जो प्लेसेंटा है वो बाहर निकल जाती है, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। नेक्स्ट है, गाय के दूध में किसके कारण प्रोटीन, वसा और एसएनएफ घटने लगता है? तो ऑप्शंस के अनुसार इसका राइट आंसर होगा मैनेजमेंट, आंसर नंबर फोर्थ, क्योंकि गायों को जितना भी, तो ऑप्शंस के अकॉर्डिंग इसका राइट आंसर होगा मैनेजमेंट, क्योंकि मैनेजमेंट जो गायों का मैनेजमेंट करते हैं उसको क्या खिला पिला रहे हैं, उसका फीडिंग हैबिट क्या है, उसके जो डाइट है उसमें क्या चेंजेस किए गए हैं, इससे बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है प्रोटीन, वसा और एसएनएफ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भेड़ का नॉर्मल एस्ट्रस साइकिल पीरियड जो है वो कितने दिन का होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा nineteen to twenty one days, option number second. Next question है, बछड़े में डिसबडिंग किस एज में किया जाता है, यानी कि सींगों को हटा देते हैं ताकि वो इन फ्यूचर बड़े ना हो, तो ये डिसबडिंग कब किया जाता है? जन्म के तीन से दस दिन बाद, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number first. Next question है, चारों की फसलों को संरक्षित करने का आर्थिक और संतोषजनक तरीका कौन सा है? तो चारे की फसल को हम हे बनाकर, क्योंकि उसमें प्रॉपर मॉइस्चर वगैरह होते हैं तो काफ़ी टाइम तक इसको स्टोरेज स्टोर करके रखा जा सकता है, तो इसका आंसर हो जाएगा फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, on an average a bull ejaculate, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा four M L semen, answer number fourth. Next question है, फफूंदी की परिवर्तनशीलता के तथ्य की खोज सबसे पहले किसके द्वारा की गई थी? तो ये की गई थी इरिक्सन के द्वारा। सबसे पहले वेरिएबिलिटी जो फंगाई में दी गई थी वो इरिक्सन के द्वारा दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन एकाश्रयी रताऊ है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number first, Melampsora Lini. Next question है, कौन सा एक ऑब्लिगेट पैरासाइट फंगस है? तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा अल्टरनेरिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेटॉक्सिन किस फंजाई के द्वारा उत्पन्न होता है? तो टेटॉक्सिन जो है वो अल्टरनेरिया अल्टरनेटा के द्वारा प्रोड्यूस किया जाता है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉलीफ्लावर मोजेक वायरस की शेप क्या होती है? तो कॉलीफ्लावर मोजेक वायरस में जेनेटिक मटेरियल क्या होता है? डीएनए होता है और इसकी जो जो शेप है वो होती है spheroidal shape. Option number first जो है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, बाजरे में डाउनी मिल्ड्यू को कौन कोज करता है? तो स्क्लेरोस्पोरा ग्रेमिनिकोला जो है वो बाजरे में डाउनी मिल्ड्यू को कोज करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक वायरस में हमेशा क्या होगा? तो एक वायरस में या तो जेनेटिक मटेरियल के रूप में आरएनए होगा या फिर डीएनए होगा, दोनों कभी भी नहीं होंगे, दोनों में से कोई एक होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा केवल आरएनए या फिर डीएनए। तो ऑप्शन नंबर थर्ड जो है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा सबसे ज़्यादा सबसे व्यापक माइकोपैरासाइटिक कवक कौन सा है? तो इसमें ऑप्शन नंबर सेकंड जो है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा ट्राइकोडर्मा हर्जियानम। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, टमाटर का चूर्णी लासिता रोग किसके कारण होता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ, एरिसिफी ओरोंटी के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा जोड़ा सही नहीं है? तो इसमें हमें गलत को बताना है। रॉक बी को एपिस डोरसेटा के नाम से जाना जाता है, ये सही है। लिटिल बी को एपिस फ्लोरिया के नाम से, इंडियन बी का नाम होता है एपिस सिरेना इंडिका, ये भी सही है। लेकिन इटालियन बी का नाम एपिस मेलीफेरा होता है, जबकि इसमें मेलिपोना इरिपेंडिन्स दे रखा है, जो कि गलत है, यानी कि इसका राइट आंसर हो जाएगा option number fourth. Next question है, निम्न में से कौन सा सही युग्म है? तो इसमें जो ट्रेड नेम दे रखे हैं डिफरेंट टाइप के केमिकल्स के, तो इसका आंसर है फर्स्ट एजोड्रिन जो है वो मोनोक्रोटोफोस का ट्रेड नेम है, तो इसका ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खुरचने और चूसने वाले मुखांग जो हैं वो किस कीट में पाए जाते हैं? तो जो थ्रिप्स होता है उसमें रेस्पिंग एंड सकिंग टाइप के माउथ पार्ट्स पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कीटनाशकों के दुष्प्रभाव के प्रति जागरूकता के लिए साइलेंट स्प्रिंग नामक बुक लिखी गई थी, वो किस साइंटिस्ट के द्वारा लिखी गई थी? तो ये रेचल कार्सन के द्वारा ये बुक लिखी गई थी, option number third. Next question है, गोभी के साथ सर, सरसों परपंच फसल के रूप में किस कीट को आकर्षित करती है? यानी कि अगर हम कैबेज के साथ में मस्टर्ड को लगा रहे हैं तो वो कौन से फसल के लिए ट्रैप क्रॉप का, कौन से इंसेक्ट के लिए ट्रैप क्रॉप का काम करेगी? तो ये होगा डायमंड बैक मोथ के लिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार एग्जाम्स में पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आम के बागों में पेड़ के चारों तरफ मिट्टी की पलटाई किस कीट की प्यूपा अवस्था को नष्ट करने के लिए की जाती है? तो इसका राइट आंसर होगा फ्रूट फ्लाई। नेक्स्ट है, टिड्डी की फेज थ्योरी किसने दी थी या फिर phase theory of locust Uvarov ने, उवरोव साइंटिस्ट के द्वारा दी गई थी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number first. Next question है, कौन सी एरी रिस्म कीट की प्रजाति है? तो जो एरी सिल्कवर्म होता है वो कैस्टर की जो क्रॉप है उसके ऊपर सबसे ज़्यादा कल्टीवेट किया जाता है, तो इसका जो इसकी जो स्पीसीज है वो है फिलोसोमा रिसिनी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड। नेक्स्ट है कीटों की वो संख्या जिस पर कीट प्रबंधन का निर्णय लिया जाता है, जो ईटीएल होता है, इकोनॉमिक थ्रेशोल्ड लेवल, उसके ऊपर जो एक्शन है वो ले लेना चाहिए ताकि फार्मर को इकोनॉमिक लॉस होने से बच सके। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number second. Next question है, पौधों में कौन सा निमेटोड परजीवी सबसे पहले खोजा गया था? तो एंग्यूना ट्रिट्रिसाई, निधम नाम के साइंटिस्ट के द्वारा एंग्यूना ट्रिट्रिसाई को सबसे पहले खोजा गया था और ये सबसे पहला प्लांट पैरासिटिक निमेटोड था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड। नेक्स्ट है, वायरस जनित ग्रेप वाइन फैन लीफ बीमारी किसके द्वारा फैलाई जाती है? तो ये जो है वो एक निमेटोड के द्वारा फैलाई जाती है और उस निमेटोड का नाम है जिम्फिनेमा। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा।